Bihar में जब से शिक्षा विभाग की कमान K K Pathak ने अपने हाथों में लिया है, तब से वे लगातार एक्शन मोड में नजर आ रहे हैं। पाठक लगातार नए नए फरमान जारी करते हैं। वहीं पिछले दिनों ही उन्होंने एक आदेश जारी किया था, जिसमें बिना कोई सूचना स्कूल से गायब मिलने वाले टीचर का वेतन बंद करने का आदेश दिया गया था, जिसके बाद अब 304 टीचर और 25 हेडमास्टर का वेतन रोक दिया गया है। आपको बता दें कि अपर मुख्य सचिव के आदेश पर 1 जुलाई से पटना जिले के सभी स्कूलों में निरीक्षण कार्य लगातार चल रहा है। वहीं 1 से 18 जुलाई तक चले निरीक्षण के दौरान जिले के स्कूल से कुल 304 शिक्षक गायब मिले। इन सभी का वेतन फिलहाल रोक दिया गया है। राज्य में 18 दिनों के अंदर कुल 304 टीचर और 25 हेडमास्टर का वेतन रोका गया है। वहीं बताया जा रहा है कि राज्य में 1 जुलाई को 46, 3 जुलाई को 25, 4 को 18, 5 जुलाई को 11, 6 जुलाई को 14, 7 जुलाई को 11, 8 जुलाई को 10 और 10 जुलाई को 18, साथ ही 11 जुलाई को 10, 12 जुलाई को 38, 13 जुलाई को 45 और 14 जुलाई को 15, साथ ही 15 जुलाई को 14 और 17 जुलाई को 15 और 18 जुलाई को 14 टीचरों पर एक्शन लिया गया है। पिछले एक महीने से इन लोगों का वेतन रोका गया है और इन्हें बिना बताए छुट्टी लेने की वजह बताने को भी कहा गया है। वहीं इधर वित्तीय वर्ष 2023-24 के तहत जिले के स्कूलों में असैनिक कार्य निर्माण के लिए लगभग 1142 लाख राशि निर्गत की गई है। इस राशि से स्कूल में छात्र छात्राओं के लिए अलग अलग शौचालय निर्माण, प्रधानाध्यापक का कक्ष सहित स्कूलों में अन्य असैनिक कार्य किया जाएगा। लेकिन जब इसकी जांच की गई तो पता चला कि जिले के 25 स्कूलों में कार्य शुरू ही नहीं किया गया। वहीं अपर मुख्य सचिव K K Pathak शनिवार को जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय पटना का निरीक्षण भी करने वाले हैं।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया,
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे, अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.